Chhattisgarh B J P प्रदेश संगठन को मजबूत करने बड़ी फौज तैयार करने में जुट गई है। ये कुछ वैसा ही है जैसे दो हज़ार अठारह चुनाव से पहले कांग्रेस ने अपने कार्यकर्ताओं को तैयार किया था, जिसके दम पर कांग्रेस ने सत्ता में वापसी की। लगता है हार से सबक लेकर देर से ही सही बीजेपी भी अपनी तैयारियों में जुट गई है। बीजेपी ने प्रशिक्षित कार्यकर्ताओं की टीम बनाना शुरू कर दिया है। पहली कड़ी में प्रदेश स्तरीय कार्यकर्ताओं का तीन दिनों का प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू हुआ, जिसमें तीन सौ कार्यकर्ताओं को ट्रेंड किया जाएगा, जो जिले और मंडल स्तर पर जमीनी कार्यकर्ताओं को ट्रेनिंग देंगे। बीजेपी का कहना है कि प्रशिक्षण शिविर का मतलब सत्ता परिवर्तन नहीं बल्कि व्यवस्था परिवर्तन।
तैयारी तो हम लोग सदैव लगे रहते हैं चुनाव की तैयारी में। एक चुनाव संपन्न करते हैं तो अगले चुनाव की तैयारी करते हैं। हमारे कार्यकर्ता सदैव जनता के बीच में उनके सुख दुख में खड़ा रहते हैं। बिल्कुल ये प्रशिक्षण के साथ साथ दो हज़ार तेईस भी हम लोग के साथ लक्ष्य में है। दो हज़ार तेईस का विधानसभा लड़ाई के लिए हमारा कार्यकर्ता सशक्त हो, इसलिए भी ये प्रशिक्षण है।
दो हज़ार तेईस के लिए भी कार्यकर्ता उस सत्ता परिवर्तन अकेला लक्ष्य नहीं है, व्यवस्था परिवर्तन, जो व्यवस्था चौपट कर दिया है भूपेश ने, उसमें भी परिवर्तन लाने का लक्ष्य है। सिर्फ सरकार बनाना नहीं, व्यवस्था सरकार बने और व्यवस्था में परिवर्तन हो, ये मूल लक्ष्य को लेकर हमारा कार्यकर्ता काम करता है।
उधर बीजेपी की तैयारियों पर कांग्रेस ने तंज कसा है। कांग्रेस का कहना है बीजेपी को जनता ने नकार दिया था, ऐसे में जनता के सामने अपने आप को मजबूत दिखाने के लिए इस तरह के कार्यक्रम किए जा रहे हैं, जिसका कांग्रेस की सेहत पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है।
अब उनको तो अपने इर्द गिर्द को देख लेना चाहिए। विधानसभा के एक कोने में चौदह में सिमटने के बाद भी अगर बड़बोलापन उनका है तो ये इसको आप फेस सेविंग कह सकते हो। जनता के सामने और मीडिया के सामने अपने चेहरा को किस तरीके से दिखाएं और किस तरीके से छुपाएं, केवल यही बात है।
वैसे छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव को लेकर तीन साल का लंबा समय बाकी है, लेकिन अपनी गलतियों से सीखते हुए दो साल तक शांत रहने वाली बीजेपी ने पहले से ही योद्धाओं को ट्रेनिंग देना शुरू कर दिया है। लेकिन सवाल ये भी है कि सत्ता जाने के बाद से निराशा में डूबा बीजेपी का जमीनी अमला इसे किस नजरिए से देखता है।
नमस्कार, आज का मुद्दा में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सुहेल खान। छत्तीसगढ़ में कांग्रेस और बीजेपी अपनी प्रशिक्षित कार्यकर्ताओं की टीम बनाने में जुट गई है। कांग्रेस ने जिन प्रशिक्षित कार्यकर्ताओं की बदौलत दो हज़ार अठारह का चुनाव जीता, अब उसी राह पर बीजेपी चलते हुए तीन साल पहले ही प्रशिक्षित कार्यकर्ताओं की फौज तैयार करने में जुट गई है। इस सिलसिले में बीजेपी का तीन दिन का विशेष प्रदेश स्तरीय प्रशिक्षण शिविर भी अब शुरू हो गया है।
तो यही हमारा आज का मुद्दा है जिस पर हम चर्चा करेंगे। अमित श्रीवास्तव जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, प्रवक्ता हैं कांग्रेस के। अनुराग अग्रवाल साहब प्रवक्ता हैं बीजेपी के और धर्मेंद्र जायसवाल साहब स्टेट एडिटर हैं बंसल न्यूज के। आप तीनों का बहुत बहुत स्वागत है। इससे पहले की चर्चा को शुरू करूं, धर्मेंद्र जी आपके पास आना चाहूंगा। दो साल का सत्ता है और दो साल का विपक्ष है, किस तरह से देखते हैं आप इस प्रशिक्षण को? क्या आपको लगता है कि अब आगामी चुनाव की तैयारी वो भी बहुत जल्दी शुरू हो गई है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की ये परिपाटी रही है अपने कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षित करने की। लगभग इस तरह के प्रशिक्षण शिविर हर दो साल के अंतराल में होते रहे हैं। एक बात महत्वपूर्ण है, भारतीय जनता पार्टी दो हज़ार अठारह का चुनाव हारने के बाद लगभग ऐसा लगता था कि सुसुप्त अवस्था में चली गई है। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव की बात छोड़ दें यदि, दो हज़ार उन्नीस का लोकसभा चुनाव बिल्कुल अलग था, उसका आ, कोई आ, स्टेट पॉलिटिक्स का उसका कोई कनेक्शन नहीं था। उसके बाद पंचायतों के चुनाव हुए, निकायों के चुनाव हुए। आ, भारतीय जनता पार्टी में वो ताजगी, वो स्फूर्ति नज़र नहीं आ रही थी जो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं में अपेक्षा की जाती है। दो हज़ार अठारह का जो चुनाव है वो कांग्रेस अपने घोषणा पत्र के दम पर कम, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के नाराजगी की बदौलत ज़्यादा जीत पाई थी। जो इतना बड़ा बहुमत कांग्रेस को मिला था उसकी मूल वजह थी भारतीय जनता पार्टी की अपनी सरकार के प्रति नाराजगी। अब भारतीय जनता पार्टी ने प्रशिक्षण शिविर का कार्यक्रम शुरू किया है। वैचारिक मुद्दे होते हैं इसमें, भारतीय जनता पार्टी के विचार परिवार को लेकर के, संगठन को लेकर के, कार्यकर्ताओं की भूमिका को लेकर के, पार्टी की आइडियोलॉजिकल लाइन को लेकर के, तो ये तमाम अलग अलग आठ नौ मुद्दे होते हैं, आठ नौ विषय होते हैं जिस पर तीन दिनों का प्रशिक्षण सत्र चलता है।
जी
भारतीय जनता पार्टी ने प्रदेश स्तर पर शुरुआत की। इसके पहले भारतीय जनता पार्टी प्रशिक्षण की शुरुआत निचले स्तर से शुरू करती थी, नीचे से प्रशिक्षण का शिविर शुरू होता था, वो आगे बढ़ते बढ़ते फिर प्रदेश का प्रशिक्षण शिविर आखिरी में होता था। क्योंकि अभी पार्टी विपक्ष में है, पार्टी ने ऊपर से नीचे जाने का फैसला किया है ताकि प्रदेश स्तर के कार्यकर्ता पहले प्रशिक्षित हो जाएं। इनमें से जो लोग निकलेंगे वो जिला स्तर के प्रशिक्षण शिविरों में जाएंगे और फिर वहाँ से मंडल स्तर के जो प्रशिक्षण शिविर लगेंगे। तो ये भारतीय जनता पार्टी का रेगुलर एक्सरसाइज है, इसको चुनाव से जोड़कर बहुत ज़्यादा नहीं देखना चाहिए, लेकिन इसका चुनाव से गहरा कनेक्शन है। अभी से ये तैयारी शुरू हुई है, क्योंकि पार्टी विपक्ष में है, सर, सरकार के खिलाफ आंदोलन करना है, सरकार की विफलताओं को उजागर करना है, सरकार के खिलाफ माहौल बनाने का काम करना है, तो पार्टी के इस प्रशिक्षण शिविर को इसको निश्चित तौर पर जोड़ करके देखा जाना चाहिए।
जी
और भारतीय जनता पार्टी की अपनी एक कार्यशैली है, वो धीरे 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 लगातार आगे बढ़ती रहती है और जब वो आक, उसकी आक्रामकता भी धीरे धीरे बढ़ती चली जाती है और सरकार के खिलाफ जो माहौल बनाना होता है वो उस तरीके से बनाती है जैसे वो स्वाभाविक तौर पर राज्य सरकार के खिलाफ जो एक आवाज़ उठनी चाहिए उस तरह की आवाज़ उठ रही है, ऐसा प्रतीत हो।
जी
ये भारतीय जनता पार्टी की कार्यशैली है, इसकी शुरुआत है ये। जी सोहेल।
ठीक है। अनुराग अग्रवाल साहब आपके पास आना चाहूँगा, बीजेपी प्रवक्ता इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं। धर्मेंद्र जायसवाल साहब ने अपना आकलन सुना दिया, बता दिया, क्या कुछ कमेंट आपका चाहूँगा?
बिल्कुल ठीक कहा धनवंत जी ने। ये भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा, भारतीय जनता पार्टी विचारधारा पे चलने वाली पार्टी है और ये हमारे यहाँ लगातार परिपाटी है। जब से भारतीय जनता पार्टी या जनसंघ का गठन हुआ था, हम लगातार साल भर विभिन्न स्तरों पे कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षित करते जा रहे हैं। आज उसी परिप्रेक्ष्य में अखिल भारतीय प्रशिक्षण शिविर भारतीय जनता पार्टी कार्यालय में प्रारंभ हुआ है। ये तीन दिवसीय शिविर है। इस तीन दिवसीय शिविर में हम पूरे प्रदेश के चुने हुए तीन सौ प्रशिक्षकों को प्रशिक्षित करेंगे। हम यहाँ पे ये भारतीय जनता पार्टी जब से बनी है, भारतीय जनता पार्टी सत्ता के लिए नहीं बनी है, भारतीय जनता पार्टी सत्ता के माध्यम से आ, सेवा करने के लिए बनी है और हम सत्ता नहीं व्यवस्था परिवर्तन की बातें करते हैं। इन्हीं सब विचारधाराओं को लेकर हम प्रशिक्षकों को प्रशिक्षित कर रहे हैं। ये जाकर भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पूरी व्यवस्था उन तीस सांगठनिक जिलों, उसके अंदर चार सौ आठ मंडल, उसके अंदर बयालीस सौ शक्ति केंद्र और चौबीस हजार बूथों तक अपनी विचारधारा नए और पुराने कार्यकर्ताओं के बीच सामंजस्य को लेकर ये कार्यप्रणाली, ये प्रशिक्षण वर्ग रखे हैं।
जी जी
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के प्रत्येक कार्यकर्ताओं को ये मालूम होना चाहिए कि आखिर एक राजनीतिक दल की विचारधारा क्या है, किस उद्देश्यों को लेकर लड़ रहे हैं और राजनीतिक दल के गठन की आवश्यकता क्यों पड़ी। जब श्यामा प्रसाद मुखर्जी, जो नेहरू जी के मंत्रिमंडल में एक सदस्य थे, उन्होंने देखा कि देश, एक देश के अंदर जब सरदार वल्लभ भाई पटेल को पूरे देश को एक करने की जिम्मेदारी दी गई, लेकिन एक कश्मीर एक ऐसा विषय रहा जिसको नेहरू जी ने अपने पास रखा और वो दर्द आज तक एक भारतवासी भोग रहा था कि एक देश के अंदर दो विधान, दो प्रधान और दो संविधान की बात होने लगी। तब उन्हें लगा कि एक राष्ट्रवादी दल की आवश्यकता है और उस समय उन्होंने उस मंत्रिमंडल से इस्तीफा देकर जनसंघ की स्थापना की।
ठीक
उस स्थापना का उद्देश्य था एक सशक्त, शक्तिशाली और राष्ट्रवादी राष्ट्र की कल्पना। इन सारी बातों को लेकर, मतलब श्यामा प्रसाद मुखर्जी से लेके पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के एकात्म मानववाद के सिद्धांत से लेकर आज के परिप्रेक्ष्य में, आज की परिपाटी में कार्यकर्ताओं को कैसे प्रशिक्षित किया जाए, कैसे अपनी विचारधाराएं जनता तक पहुंचाया जाए, कैसे राज्य सरकार की नाकामियां जनता तक पहुंचाया जाए, इन सारी बातों को लेकर आज एक प्रशिक्षण वर्ग चालू हुआ है जो आज, कल और परसों चलेगा।
ठीक ठीक।
इसमें पूरे प्रदेश से आए हुए प्रशिक्षक प्रशिक्षक प्रशिक्षण लेंगे और जाकर मंडल और बूथ स्तरों पर प्रशिक्षण देंगे।
अमित जी, अमित श्रीवास्तव जी मेरे साथ जुड़े हुए हैं। अमित साहब, डॉक्टर रमन सिंह का बयान हमने सुनाया था, उनका कहना था कि ये जो प्रशिक्षण शिविर है सिर्फ सत्ता परिवर्तन के लिए नहीं है बल्कि व्यवस्था परिवर्तन के लिए। साथ ही उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि जो कुछ व्यवस्थाएं छत्तीसगढ़ में बीजेपी सरकार ने बनाई थी उन सबको नेस्तो नाबूद कर दिया है।
जी ठीक कहा उन्होंने, बिल्कुल मैं उन, उनकी बातों से सहमत हूँ सोहेल जी, कि जिस प्रकार की व्यवस्था पंद्रह सालों में थी जिस प्रकार का माफिया राज था, जिस प्रकार से कमीशन खोरी थी और जिस प्रकार का बंदर बाट था, और आदरणीय पूर्व मुख्यमंत्री जी को कहना पड़ा था अपने कार्यकर्ताओं को और अपने नेताओं को, अपने नेताओं को उन्होंने कहा था कि एक साल आप कमीशन खोरी मत करिए, हम तीस साल रहेंगे।
जी
तो इस व्यवस्था को हमने तोड़ा है, जो भ्रष्टाचार को हमने तोड़ा है, जो जन विरोधी नीति को बना के रखे थे, जनता के बीच में जाते नहीं थे, जनता से पूछते नहीं थे, जनता क्या चाहती है वो कभी उन्होंने जानने की कोशिश नहीं की। और हमने अपना घोषणा पत्र भी जनता के बीच में जाके बनाया। जनता को समझ में आया कि पंद्रह सालों से जो सरकार थी वो कभी ना जनता से उसका कोई सरोकार था, ना जनता से वो कुछ पूछती थी, ना ना जनता को कोई कार्य होता था। सिर्फ वो डेढ़ सौ लोगों में बट के वो बीजेपी रह गई थी। और जो पार्टी विद the difference की बात कही जाती थी, निश्चित तौर पे उसको पूरे तरीके से जो इनका पूर्व नेतृत्व था उन्होंने तोड़ मरोड़ के रखा था। अब देखिए, मैं बड़े गर्व के साथ कहता हूं कि हमारी सरकार जो आई है, निश्चित तौर पे पंद्रह साल हमारे कार्यकर्ताओं ने ये पूरे रण को लड़ा था और हम आन, हमारे आन बान शान और हमारे प्राण अगर कोई है तो हमारे पार्टी के एक कार्यकर्ता, जिन्होंने लगातार पंद्रह साल उस सरकार से लड़ा, जिन्होंने झूठे केसों में उन्हें फंसाने का, कई बार हमने देखा है कि हमारे कार्यकर्ताओं को झूठे केसों में फंसाया गया, कांग्रेस भवन में घुस के लाठीचार्ज किया गया, प्रताड़ित करने की कोई भी सीमा को उन्होंने हमेशा पार किया। हमारे कार्यकर्ता तब भी टस से मस नहीं हुए और लगातार उन्होंने पूर्ववर्ती सरकार से लड़ा। और देखिए, हम आज बड़े गर्व से कहते हैं सोहिल जी, बार बार कहते हैं, एक बार नहीं बार बार ये हम कहेंगे कि हमारे कार्यकर्ताओं की वजह से आज हमारी सरकार यहाँ पर है।
जी।
लेकिन बीजेपी के नेता जब चुनाव जीतते हैं तो उनके प्रदेश अध्यक्ष जी कहते हैं हमारी हार यहाँ पर कार्यकर्ताओं की वजह से हुई है। एक तो शर्मनाक बयान देना, कभी भी मंच पे बैठा हुआ व्यक्ति ही पार्टी को हराता है, मंच के सामने वाला जीते हमेशा पार्टी को जिताने का काम करता है। ये लोकतांत्रिक व्यवस्था है और जब लोकतांत्रिक मूल्यों को हनन करने का प्रयास अगर बीजेपी का कोई लीडर करेगा तो निश्चित तौर पे हम उसको हम उस बात को रखेंगे। आज इनका देखिए, आज इनकी आ, ये अंदरूनी मामला है कि बीजेपी क्या कर रही है, कार्यकर्ताओं को रिचार्ज कर रही है।
जी।
रमन सिंह जी कह रहे हैं हमारे को व्यवस्था बदलनी है, आप बदलिए, लेकिन भाई साहब जो कार्यकर्ता को मान सम्मान आप क्या मिलना था, आज आप कार्यकारिणी बनाते हैं, कार्यकर्ताओं को आप उन्हीं लोगों को लेते हैं जो पंद्रह सालों में लगातार, आज हमारे एक से एक बीजेपी में अच्छे अच्छे कार्यकर्ता हैं। हमने देखा है कि संघर्ष के दिनों में उन्होंने वो भी आगे रहे, लेकिन उनको दरकिनार कर दिया जाता है। आप देखिए, चाहे प्रदेश अध्यक्ष की बात हो, जी
अमित जी, अमित जी, भारतीय जनता पार्टी कार्य की कार्यकारिणी आपके हिसाब से बनेगी या मोहन मरकाम के हिसाब से बनेगी? आप लोग तय करेंगे क्या? भारतीय जनता पार्टी को उनके अपनी कार्यकारिणी तो तय करने देंगे।
जी हम तय नहीं करेंगे धर्मेंद्र भैया, हम तय नहीं करेंगे, लेकिन उन कार्यकर्ताओं की अगर आवाज को दबाया जाएगा, मुख्यमंत्री जी ने भी कहा था कि अगर किसी कार्यकर्ता को दबाने का प्रयास किया जाएगा तो निश्चित तौर पे हम उस बात को विपक्ष में, उस समय हम सरकार में आ चुके थे, हम उठाएंगे। और आज भी मैं कह रहा हूं कि आज भी बीजेपी समझ जाए, लेकिन बीजेपी के बड़े नेता ना सोचने, ना देखने, ना समझने को तैयार नहीं है। और देखिए, जिस प्रकार का उनका नेतृत्व है, अब मैं उस पर ज्यादा कुछ कहना नहीं चाहता, लेकिन कार्यकर्ताओं को उन्होंने दरकिनार पंद्रह साल किया है और कार्यकर्ता ने भी बाकायदा चुनाव के समय उनको दिखाया है, अगर कार्यकर्ताओं की पूछ परख किसी पार्टी में नहीं होगी तो पंद्रह साल बेमिसाल वो चौदह में आके रह जाएगी।
ठीक, अनुराग साहब से इसका जवाब ले लेते हैं। अनुराग साहब।
आ, मुझे बड़ा आश्चर्य होता है कि अगर कोई पार्टी, भारतीय जनता पार्टी जैसी बड़ी पार्टी, अपनी कार्यकर्ताओं के आंतरिक प्रशिक्षण के लिए कोई कार्यक्रम आयोजित करती है तो क्यों कांग्रेसियों के पेट में दर्द होता है। ये तो हमारी आंतरिक व्यवस्था है कि हम अपने कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षित कर रहे हैं। भय का वातावरण देखिए कि बाईस महीने की सरकार हुई है और हमने अपने कार्यकर्ताओं को प्रशिक्षित करना प्रारंभ किया और व्याकुलता इनकी बता रही है। वास्तव में हम इस प्रशिक्षण में कार्यकर्ताओं को यह भी बताएंगे कि ऐसी क्या क्या चीजें हैं जो इस सरकार ने आपसे छीन ली। ये जो कहते हैं बार बार कि हमने जनता से पूछ के घोषणा पत्र बनाया था, तो मुझे लगता है कि जनता से पूछ कर तो घोषणा पत्र बनाया, लेकिन घोषणा पत्र के अमल का कोई विचार आपके अंदर नहीं है। चाहे शराबबंदी की बात को लेकर महिलाओं के से जो धोखाधड़ी की बात हो या महिला सुरक्षा की बात में दो साल के अंदर चार हजार बलात्कार की घटनाओं की बात हो, चाहे पच्चीस सौ रुपए युवाओं से भत्ता देने की बात हो, आप कहते हैं कि आपने छत्तीसगढ़ को क्या दिया, हम कहते हैं आपने क्या क्या छीना। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत केंद्र से साढ़े सात लाख मकान तय हो गए, मकानों का पास हो गया छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ में अभी वो मकान बनने भी चालू नहीं हुए। केंद्रीय मद के पैसे में, ये केंद्र के मद के पैसे से कार्य करते हैं और केंद्रीय नेतृत्व को ही वहां पे अंधेरे में रखते हैं, चाहे कैंपा मद का पैसा हो, चाहे स्मार्ट सिटी का पैसा हो। और जहां तक रेत माफिया और घोटालियों की बात करते हैं तो मुझे लगता है ये कांग्रेस के मुंह से शोभा नहीं देता। आज देखिए कि छत्तीसगढ़ में शराब माफिया का क्या हाल है, रेत माफिया का क्या हाल है कि जनप्रतिनिधि एक ही जगह में लगातार पीटे जाते हैं। और अपराध का तो यह है कि छत्तीसगढ़ के हृदय स्थल राजधानी रायपुर के जय स्तंभ में सरेआम एक व्यक्ति की हत्या हो जाती है। मुझे लगता है कि हमें लोगों को जानने की अत्यंत आवश्यकता है कि इन्होंने स्मार्ट कार्ड छीन लिया, इन्होंने प्रधानमंत्री आवास योजना छीन ली, मतलब बहुत सारी योजनाएं जो इन्होंने छीन ली। और सबसे बड़े बंदरभाट का प्रत्यक्ष उदाहरण अभी आप देखिए, सात हजार करोड़ रुपए का जल जीवन मिशन, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की परिकल्पना थी कि छत्तीसगढ़ के तिरालीस लाख परिवार में घरों तक नल जल के नल और जल पहुंचे, शुद्ध पेयजल प्राप्त हो, उसको इन्हें रद्द करना पड़ा। और उस पर दोगलापन देखिए कि अभी तक इन्होंने ना कोई अधिकारी ना कोई आ, मंत्री पे जिम्मेदारी तक तय नहीं कर पाई है। मुझे लगता है कि इससे ज्यादा बंदरबाट का और
ठीक
अनुराग जी, अनुराग जी, सरकार पर आरोप तो आपने ढेर सारे लगाए हैं, आ, लेकिन भारतीय जनता पार्टी इन तमाम मसलों को लेकर तेईस महीने की सरकार हो गई है प्रदेश में कांग्रेस की, भारतीय जनता पार्टी इनमें से कितने मुद्दों को लेकर के सड़क पर उतर पाई है, या केवल बयानबाजी करके आप सरकार की नाकामियां गिनाएंगे, जनता के बीच इनको लेकर कब जाएंगे?
कोई कारण मुझे नहीं हो सकता। जी
आखिर भारतीय जनता पार्टी के अंदर इतनी निराशा क्यों है कि वो जनहित से जुड़े मुद्दों को लेकर के जनता के बीच जाने से अभी कतरा रही है?
धनवंत जी, आपने बहुत अच्छी बात थोड़ी देर पहले की थी, अपने प्रथम वक्तव्य में आपने बात की थी कि भारतीय जनता पार्टी की कार्य एक कार्य प्रणाली होती है, एक तरीका होता है। विधानसभा चुनाव के बाद लोकसभा चुनाव, जिसमें जनता ने मात्र तीन महीने के अंदर चुनी हुई सरकार को नकार दिया। मुझे लगता है इतने कम समय में आलोकता आलो, अलोकप्रिय होने वाली एकमात्र सरकार रही। उसके बाद पंचायत चुनाव, विभिन्न चुनाव, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी का सांगठनिक चुनाव। मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी की कार्यप्रणाली, उस कार्यप्रणाली के तहत धीरे धीरे वो जनता के बीच जा रही है। अभी रायपुर में कुछ दिन पहले जिलाध्यक्ष श्रीचंद सुंदरानी जी, हमारे पूर्व मंत्री बृजमोहन अग्रवाल जी, राजेश मूणत जी के नेतृत्व में इतना बड़ा आंदोलन हुआ। मुझे लगता है कि धीरे धीरे भारतीय जनता पार्टी जनता के हक को लेकर उनके साथ जाएगी। और किसी भी जब कोई चुनी हुई सरकार आती है और जनता जब उसे प्रचंड बहुमत से चुनती है तो मुझे लगता है कि कुछ समय उसे कार्य करने के लिए देना चाहिए। ये लोकतंत्र का ये एक, एक स्वस्थ लोकतंत्र की प्रक्रिया है। उस प्रक्रिया के तहत भारतीय जनता पार्टी ने उसे कार्य करने दिया। लेकिन अब लग रहा है कि बाईस महीनों में इस सरकार ने चाहे कर्जों का चाहे रिकॉर्ड हो, चाहे अपराध की बात हो, चाहे माफियाओं की बात हो, पूरे छत्तीसगढ़ को अपराधगढ़ बना डाला है। तो मुझे लगता है अब भारतीय जनता पार्टी रोडों पे उतर कर उसके प्रशिक्षण, उसके आंदोलन की शुरुआत हो चुकी है। अब जनता को उनका हक दिलाने के लिए कृत संकल्प रहेगी।
धर्मेंद्र जी, धर्मेंद्र जी आपके पास आना चाहूँगा, क्या लगता है मौजूदा दौर में जिस तरह की सियासत है, कि आप तमाम राजनीतिक दल इस बात को लेकर आश्वस्त हैं, वो ये बात समझ गए हैं कि चाहे आप विपक्ष में क्यों ना बैठे हों, लेकिन आपको सक्रियता पूरे पाँच साल दिखानी होगी, वरना जो नीरसता वाला भाव है वो फौरन आता है कार्यकर्ताओं में।
जी देखिए, कार्यकर्ताओं को जागरूक रहने के लिए उनके बीच में लगातार बने रहना होगा, उनको लगातार जनता के बीच में भेजना होगा, तभी कार्यकर्ता एक्टिव रहता है। केवल चुनाव के साल में यदि आप जनता के बीच में जाएंगे तो जनता भी नकार देती है। जनता को इस बात का एहसास कराना होता है राजनीतिक दलों को कि यदि राज्य सरकार की कहीं कोई गलती है, राज्य सरकार की तरफ से कहीं खामी हो रही है या प्रशासन की तरफ से कहीं कोई गड़बड़ी सामने आ रही है, तो उन मुद्दों को लेकर के जनता के बीच में विपक्ष मजबूती के साथ डटा रहे, मजबूती के साथ उनके मुद्दों को उठाता रहे, उनको सरकार से न्याय दिलाता रहे। सरकार की जिम्मेदारी होती है कि लोक कल्याणकारी योजनाओं को लागू करना, लोगों को लाभ पहुंचाना, लेकिन उसमें कहीं बीच में गड़बड़ी होती है, कोई ऐसा मुद्दा होता है या कोई ऐसी नीति होती है जो जनता के खिलाफ जाता हो, तो ये विपक्ष की जिम्मेदारी है कि उसको लेकर के वो अवेयर हो, जागरूक हो, उसको लेकर के न केवल खुद आवाज़ उठाए बल्कि जनता के बीच में जाकर के उनको ये बात समझाए भी कि राज्य सरकार के इस फैसले से आपको नुकसान होने वाला है, और वो जनता का सहयोग ले और जनता का सहयोग करे।
जी ठीक।
भारतीय जनता पार्टी ने अभी उसकी शुरुआत लगभग नहीं की है, एक आध मुद्दे को छोड़ दिया जाए, एक आध आंदोलन हुए हैं। भारतीय जनता पार्टी अपने संगठन को अभी रिचार्ज कर रही है, अपने संगठन को जगा रही है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी में जो प्रशिक्षण का कार्यक्रम है ये नियमित कार्यक्रम है, ये काफ़ी पहले हो जाना चाहिए था, लेकिन प्रदेश में चुनाव और उसके बाद कोरोना काल, फिर प्रदेश कार्यकारिणी बनने में देरी, ये तमाम ऐसे मुद्दे रहे जिसकी वजह से भारतीय जनता पार्टी अपने जो नियमित कार्यक्रम, संगठनात्मक कार्यक्रम है वो नहीं कर पा रही थी। इसकी अब शुरुआत हुई है, तो अब ये जैसे ही प्रशिक्षण शिविर इनका पूरा
अमित अमित श्रीवास्तव जी जी
जी
होगा, ये जनता के बीच जाने की एक तैयारी मान लीजिए, यहीं से निकल करके ये जनता के बीच में घुसना शुरू करेंगे और उनके मुद्दों को उठाना शुरू करेंगे।
अमित श्रीवास्तव जी आपके पास आना चाहूँगा। कांग्रेस के भीतर से भी कार्यकर्ताओं की नाराजगी की कई खबरें हैं सर, क्या आप भी कोई ऐसा विशेष प्रशिक्षण शिविर चलाएंगे, कार्यक्रम चलाएंगे जिसके जरिए लगातार अपने कार्यकर्ताओं से रूबरू होते रहें?
देखिए, मैंने जैसा कहा कि पंद्रह साल सोहेल जी हमारे कार्यकर्ताओं ने पूरा रण को लड़ा है और हम लोग निरंतर तीन सौ पैंसठ दिन हमारे कार्यकर्ता रिचार्ज होते हैं। और जिस प्रकार से मैंने कहा कि ये बीजेपी में बीजेपी का ये अंदरूनी मामला है कि उनको क्या करना है, लेकिन देर आए दुरुस्त आए, कम से कम कार्यकर्ताओं की सूद तो ली। देखिए, बीजेपी में प्रॉब्लम यही है कि ये अपने दिल की बात तो बताते हैं लेकिन कार्यकर्ताओं की दिल की बात नहीं पूछते। कार्यकर्ताओं को क्या चाहिए ये ये इनको उससे कोई मतलब नहीं रहता। और हमेशा मैंने जैसा कहा कि छत्तीसगढ़ में डेढ़ सौ लोगों में सिमट के रह गई है भाजपा, और इसका भाजपा को खामियाजा भी उठाना पड़ता कि कार्यकर्ताओं ने, जैसे किसी ने कहा है ना कि पेड़ के कटने का किस्सा नहीं होता अगर कुल्हाड़ी में लकड़ी का हिस्सा नहीं होता, तो कार्यकर्ता बहुत समझदार है सोहेल जी। जब कार्यकर्ता के मन के मुताबिक काम नहीं होता है तो कार्यकर्ता पंद्रह चौदह सीटों में लाने में भी देरी नहीं करता है। ये कोई भी पार्टी में हो सकता है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज स्थिति यह है कि देखिए, जब इनके अनुराग जी, मैं कह लूं, अनुराग जी मैं कह लूं,
अमित जी, मुझे लगता है कि आपको कार्यकर्ताओं की चिंता करते हुए टी एस सिंहदेव जी की भी चिंता करना चाहिए। विभिन्न मंचों में वो वो आपके कांग्रेस की, मैं
आ रहा हूं
अनुराग जी
वही कह रहा हूँ, विभिन्न
अनुराग साहब,
मैं कह लूं,
मंचों में आपके सरकार के खिलाफ वही टी एस सिंहदेव जी खड़े हो गए थे।
आ रहा हूं मैं आपके पास। अनुराग साहब आ रहा हूं मैं आपके पास।
मैं मैं कह लेता हूं अनुराग जी, अनुराग जी देखिए, सुपा बोले तो बोले, छलनी क्या बोले।
जी
वरिष्ठ मंत्री को आपने पंद्रह सालों तक तो आपने मछली पलवाया है और आप हमारी चिंता कर रहे हैं। अरे आप पंद्रह साल अपने मंत्री की, अपने नेताओं की चिंता कर लिए रहते और थोड़ी कार्यकर्ताओं की चिंता कर लिए रहते तो आज इतनी बुरी स्थिति में आप लोग नहीं आते। लेकिन जिस प्रकार से भाजपा झूठ और असत्य की राजनीति अनुराग जी करती है ना, और निचले स्तर तक सोहेल जी, ये सिर्फ पार्टी भ्रम फैलाने का कार्य
अमित जी, अमित जी, यदि भारत
जब आप पंद्रह साल की बातें
करती है।
एक एक अनुराग जी एक मिनट, अमित जी, यदि भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में कोई गलती हुई, उन्होंने अपने किसी नेता के साथ कुछ किया, तो उसका अनुसरण करने का अधिकार कांग्रेस को कहां से मिल जाता है?
करते हैं।
यदि कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में नाराजगी है और ये बात सामने आ रही है तो उनको संतुष्ट करने का वक्त है। ये तो कार्यकर्ताओं को उनके हक दिलाने का वक्त है। यदि आप सरकार में हैं तो उसकी हिस्सेदारी आपके कार्यकर्ता भी महसूस कर सकें, ये वक्त है।
जी नि, जी
और यदि आप उसको बृजमोहन अग्रवाल या किसी दूसरे मंत्री का उदाहरण देकर के जस्टिफाई करने की कोशिश करेंगे तो ये नुकसान आपका होगा, कार्यकर्ता आपके नाराज होंगे और उनके मन में निराशा आएगी।
नहीं नहीं मैं, मैं नहीं मैं मैं कह रहा हूं, मैं कह देता हूं धनवेंद्र भैया, देखिए
तो वो तो आपको देखना होगा कि आपके कार्यकर्ताओं के अंदर निराशा ना हो, सरकार के प्रति नाराजगी ना हो, आक्रोश ना हो और वो
निश्चित तौर पे
जी अमित जी बोलिए।
सरकार के साथ बने रहें।
निश्चित तौर पे मैं मैं उसका जवाब दे देता हूं धर्मेंद्र भैया, मैं जवाब दे देता हूं।
जी
देखिए, जब से हमारी सरकार आई है और हमारे मंत्रियों को भी ये आदेश दिया गया था कि आप कांग्रेस भवन में बैठिए, जनता के साथ साथ कार्यकर्ताओं की अगर कोई समस्या है तो आप उसको सुलझाइए। और आपने देखा है कि हर हफ्ते कोई ना कोई मंत्री वहां पर बैठता था, कार्यकर्ताओं की और जनता की सुनते थे और उसको तत्काल उसका निराकरण किया जाता था। तो हमको पता है कि हमारे रण में हमारे आज जो सबसे अहम अगर हमारे बीच में हमारे कोई मजबूती है, हमारे कार्यकर्ता है। और हम बार बार ये कह रहे हैं कि आज हमारी सरकार आई है, निश्चित तौर पे हमारे केंद्र केंद्रीय नेतृत्व, स्टेट नेतृत्व और हमारे कार्यकर्ताओं ने जो रण लड़ा, जो रणनीति बनाई, उस पर हम सफल रहे।
ठीक। अनुराग जी, अनुराग जी फाइनल कमेंट। अनुराग जी समय कम है, फाइनल कमेंट आपका।
जी सुहेल जी, मैं एक बहुत छोटी सी बात कहना चाहता हूं। मुझे लगता है कि आज का डिबेट हमारे प्रशिक्षण के ऊपर था, जब अमित जी ने सवाल उठा दिया तो मैं भी बोलना चाहूंगा।
जी
ये बार बार जो कहते हैं कि पंद्रह साल में कार्यकर्ता असंतुष्ट हुए, तो ये मानते हैं ना कि पंद्रह साल हमने शासन किया, मतलब तीन बार हमने शासन किया, चौथी बार हमारे यहाँ इनके कहते हैं कार्यकर्ता असंतुष्ट हुए। अभी तो मात्र बाईस महीने हुए, कार्यकर्ता की बात छोड़िए, इनके वरिष्ठ मंत्री टी एस सिंहदेव जी विभिन्न मंचों पर कांग्रेस सरकार के खिलाफ ही खड़ा हो जाते हैं, चाहे लेमरू प्रोजेक्ट की बात हो, जब ये जाके कहते हैं कि आप सरकारी प्रतिनिधि के बात मत मानिए, मैं शासकीय मंत्री नहीं हूं, मैं यहाँ का आदमी बोल रहा हूं।
जी।
जब चरणदास महंत जी अपने जिला में जिला अध्यक्ष की नियुक्ति पर सवाल उठाते हैं, जब इनके प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम जी एस पी से नाराज होते हैं, और सबसे बड़ी बात तो देखिए इनके यहाँ असंतोष कितना गहरा गया है कि संतावन विधायकों को एडजस्ट करने के लिए दंत नाक सिख विहीन मंडलों में एडजस्ट कर दिया गया है। और इनमें तो यहाँ तो लोकतंत्र की ये व्यवस्था है कि सारे मंत्री भी कुछ नहीं बोल सकते, शासन की तरफ से सिर्फ इन्होंने दो मंत्रियों को बोलने के लिए अधिकृत किया है, मतलब कोई मंत्री अपने विभाग की बात भी नहीं कर सकता।
जी।
मुझे लगता है कि कांग्रेस को अपने गिरेबान में झांकना झांकना चाहिए। भारतीय जनता पार्टी आज का जो प्रशिक्षण वर्ग है, अपने पंचनिष्ठा के सिद्धांत जिसपे भारतीय जनता पार्टी चलती है, जिस विचारधारा पे
आज के प्रशिक्षण शिविर में ना प्रदेश अध्यक्ष जी को बोलने का मौका दिया गया।
ठीक।
आप आज स्टेटमेंट कौन दिया?
चलती है, उस विचारधारा को लेकर अपने
नहीं नहीं अमित जी, अमित
अनुराग जी ना प्रदेश
कार्यकर्ताओं को
जी बात पूरी हो जाने
अध्यक्ष।
प्रशिक्षित करने के लिए यह कार्य कर रही है और मुझे लगता है इससे किसी भी दल को किसी प्रकार की कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए।
दीजिए। चलिए, बीजेपी का प्रशिक्षण शिविर था जिसको लेकर अब सियासत गर्मा रही है। कांग्रेस ने कई आरोप लगाए हैं, उसने साफ तौर पर यह तक कह दिया है कि बीजेपी के भीतर न सिर्फ कार्यकर्ता नाराज हैं बल्कि कई नेता भी नाराज हैं और ये सब प्रशिक्षण शिविर उसे मनाने की एक कवायद है। अमित जी, अनुराग जी, धनवेंद्र जी, आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा में हिस्सा लेने के लिए। तो आज की इस मुद्दा में फिलहाल इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार।